हेलो दोस्तों, नेचुरल होम ब्यूटी में आप लोगों का welcome है। तो आज मैं आप लोग को बताने वाली हूँ एक विंटर का बहुत ही बेहतरीन face pack जो आपकी स्किन के डेड स्किन को या ड्राई ड्राईपन को तो निकालेगा ही, साथ ही साथ आपकी स्किन को ग्लो भी करेगा। आपकी स्किन बहुत ग्लो करें करेगा। एक बार इसे यूज कर लेंगे आप तो बहुत ही इफ़ेक्टिव ये face pack है। तो उसके लिए मैंने सबसे पहले बेसन का यूज किया है। बेसन का यूज हमारे बेसन face pack के लिए बहुत ही बेस्ट माना गया आपकी स्किन को फेयर करने के लिए। और दूसरा इंग्रेडिएंट्स हमने मिलाया है boro प्लस। ये जो है बहुत ही इम्पोर्टेंट इंग्रेडिएंट्स है विंटर के लिए और ये आपकी स्किन को सॉफ्ट और काफ़ी मुलायम बनाएगा, साथ ही साथ जो है मॉइस्चराइज भी करेगा। उसके बाद मैंने कच्चा दूध डाला और लास्ट में मैंने टमाटो का एक चम्मच जूस डाला है। टमाटो का जूस जो होता है विटामिन सी से भरपूर होता है और आपकी स्किन के dead skin block black spot को दूर करने के लिए काफ़ी कारगर होता है। तो इसलिए मैंने ये जो है टमाटो को जूस डाला है। आप चाहे तो यहाँ पर लेमन का भी जूस इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन लेमन का जूस जो होता है किसी के स्किन को नहीं भी सूट कर सकता है, इसलिए यहाँ पर मैंने टमाटो का जूस यूज़ किया। टमाटो का जूस हर स्किन के लिए काफ़ी अच्छा होता है, सभी को सूट करेगा। तो इन सबको मिला के एक अच्छा सा face pack बनाया। उसके बाद अपनी स्किन को, अपने चेहरे को अच्छे से वॉश कर लेंगे। पहले कोई भी मेकअप नहीं रखेंगे। उसके बाद face pack को अच्छे से अप्लाई कर लेंगे और अप्लाई करके कम से कम सात मिनट के लिए छोड़ देंगे। थोड़ा सा सूखा ही, थोड़ा सा सूख जाए, थोड़ा गीला रहे, उसके बाद हल्के हाथों से मसाज करेंगे सर्कुलर मोशन में। और ये जो face pack है बहुत ही सॉफ्ट है, बहुत ही, क्योंकि जो बेसन का face pack होता है तो सॉफ्ट होता ही है। साथ ही मैंने boro प्लस का यूज किया तो boro प्लस की वजह से ये और भी सॉफ्ट हो गया है और वो आपकी स्किन पे अच्छे से चिपक जाए। उसके बाद आप थोड़ा सूख जाए तो आप सर्कुलर मोशन में मसाज कीजिए। इससे क्या होगा, आपकी स्किन के डेड स्किन या ठंडियों में विंटर में बहुत ज़्यादा स्किन ड्राई होती है, ड्राईपन को दूर करेगा। एक ही बार के इस्तेमाल पे आपको बहुत सारा फ़र्क नज़र आएगा। आप इसे यूज कीजिएगा, बहुत ही इफ़ेक्टिव face pack है। और जो है आपकी स्किन पर अगर छोटे-छोटे जो ब्लैक स्पॉट या जो है वाइट हेड या ब्लैक हेड आ जाते हैं नाक के पास, लिप्स के पास, वो भी रिमूव करेगा। और आपके चेहरे पर कहीं कालापन कहीं तो ये देखिए ये face pack काफ़ी हद तक सूख गया, अभी थोड़ा-थोड़ा गीला है तो मैं अभी इसी तरह मसाज कर लूँगी। मसाज करके जो है आप इसे साफ करें, क्योंकि मसाज करने से आपकी स्किन पर जो है डेड स्किन होंगे या ब्लॉक ब्लैक स्पॉट होंगे तो वो सभी दूर होंगे।
तो इस तरह मसाज करेंगे कम से कम दो मिनट। इस तरह मसाज करें, उसके बाद आप नॉर्मल वाटर से अपने चेहरे को वॉश कर लें। ना बहुत ज़्यादा गर्म पानी का यूज़ करना है, ना बहुत ठंडा, क्योंकि विंटर सीज़न है, बहुत ज़्यादा ठंडा पानी भी यूज़ करने से स्किन पर जो है स्किन ड्राईपन बहुत ज़्यादा आ जाते हैं और स्किन जो है फटने लगती है। तो इसलिए आप नॉर्मल पानी का यूज़ कीजिए, बिल्कुल नॉर्मल गर्म पानी में बहुत सारा ठंडा पानी मिलाइए ताकि जो है नॉर्मल हो जाए और उसके बाद उसी पानी से वॉश कर लीजिए। तो अब मैं अपने चेहरे को वॉश करके आ गई हूँ। आप देख सकते हो कितना फ़र्क नज़र आ रहा है पहले और अब के चेहरे में बिल्कुल सॉफ्ट लग रहा था और जो मतलब बहुत ज़्यादा ड्राईपन था वो तो बिल्कुल ही दूर हो गया, साथ ही स्किन बहुत ग्लो भी करने लगी। तो फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care.